हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel AS maths में। फ्रेंड्स, आज से हम class 10th की क्लासेस स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आज की पहली क्लास है class 10th introduction number system. Number system and Euclid विभाजन का इंट्रोडक्शन है। तो आज इंट्रोडक्शन क्लास होंगी और हम जहाँ तक क्वेश्चन सॉल्व कर सके और जितने कॉन्सेप्ट पढ़ सके उतनी कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करना चाहूँगा numbersystem के इंट्रोडक्शन से। हमने पिछली कक्षाओं में भी numbersystem को पढ़ा है, समझा है। आपने 8th और 9th class में numbersystem को जाना है। 8th में आपने रेशनल नंबर एंड 9th में आपने numbersystem यानी नेचुरल नंबर को पढ़ा है। तो आज की हम क्लास में इन नंबरों का दोबारा से रिकॉल कर लेंगे, थोड़ा सा समझ लेंगे ताकि हमको आगे क्वेश्चन सॉल्व करने में कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि आगे इन्हीं नंबरों का यूज़ किया गया है सभी एक्सरसाइज में, और सभी एक्सरसाइज क्या मैथमेटिक्स के अंदर numbersystem का बहुत बड़ा रोल होता है। तो इसीलिए हम सबसे पहले numbersystem को समझेंगे कि भाई जैसा आप देख सकते हैं कि यहाँ मैंने लिखा हूँ प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या। ये पांच संख्या है, तो हमको पता ही होना चाहिए कि किसका यूज़ कैसे किया जाता है और किस संख्या को किस प्रकार से डिनोटेड या प्रदर्शित किया जाता है। ओके, तो उस प्राकृत संख्या को हम नेचुरल नंबर कहते हैं। प्राकृत संख्या को हम क्या कहते हैं? Natural number. And पूर्ण संख्या को होल नंबर कहते हैं, और पूर्णांक संख्या को इंटीजर नंबर, और परिमेय संख्या को रेशनल नंबर, अपरिमेय संख्या को इरेशनल नंबर। अब प्राकृत संख्या जो है, प्राकृत संख्या को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं, पूर्णांक संख्या को हम कैपिटल डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, पूर्णांक संख्या यानी इंटीजर्स को हम आई से डिनोट करते हैं, परिमेय संख्या रेशनल नंबर को हम दोस्तों परिमेय संख्या रेशनल नंबर को हम क्यू से डिनोट करते हैं, और अपरिमेय संख्या इरेशनल नंबर को हम क्यू के ऊपर कॉम्प्लीमेंट यानी क्यू के ऊपर सी लगा के डिनोट करते हैं। तो ये है, हम इन संख्याओं को इस प्रकार से डिनोट करते हैं। अब प्राकृत संख्या नेचुरल नंबर। अब नेचुरल नंबर क्या होते हैं? नेचुरल नंबर को हम देखो, किसी भी संख्या को हम जैसे किसी भी वस्तुओं को हम गिनते हैं, जैसे मेरे पास एक पेन है और ये जैसे दो वस्तु है मेरे पास, दिख रही है ना, दो वस्तु है। अब इनको गिनेंगे कि भाई ये एक है, ये दो, तो ऐसा किसी भी वस्तु को जो गिनने में हम संख्या का यूज़ करते हैं उसे हम नेचुरल नंबर कहते हैं। जैसे 1, 2, 3 ऐसा सोन। तो इसे हम गिनने में जो यूज़ करते हैं अंक, उन्हें हम नेचुरल नंबर कहते हैं, प्राकृत संख्या कहते हैं। और यदि इन संख्याओं में हम जीरो को इंक्लूड कर दे, यानी जीरो को हम साथ में ले लें, तो यदि हम 0 और 1 2 3 4 ऐसे ही ले ले संख्या, तो वह होल नंबर हो जाती, पूर्ण संख्या हो जाती है। और पूर्णांक संख्या क्या होती है? पूर्णांक संख्या यानी इंटीजर नंबर। इंटीजर नंबर क्या होते हैं? यदि हम जीरो के साथ साथ अब नेगेटिव नंबर भी हम ले लें, जैसे कि ये 0, ये -1, -2 और इधर 1 2 3, इधर भी हम लेते गए और इधर भी लेते गए, गिनते गए। तो ये जो माइनस और प्लस जो दो संख्या होती है और 0, इन सभी को मिला करके हमारे पास पूर्णांक संख्याएं बनती है, जो कि इंग्लिश में हमें इसे इंटीजर्स नंबर कहते हैं और इसे आई से डिनोट करते हैं। इसके बाद आ जाता है प्रमेय संख्या। प्रमेय संख्या यानी रेशनल नंबर। रेशनल नंबर क्या हो जाते हैं? रेशनल नंबर हम उन्हें कहेंगे the number which can write in form of P upon Q, यानी कि हम रेशनल नंबर यानी पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सके, ऐसे नंबर को हम रेशनल नंबर कहेंगे। जैसे पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं और Q is equal to not zero, यानी जो Q होगी, Q वाली जो संख्या होंगी, जो कि अपॉन के नीचे जो भी संख्या होंगी वो ये जीरो नहीं होंगी। ओके, और P जो रहती ये होती है पूर्ण संख्या होती है। ओके, तो ये हमारे पास जैसे एग्जांपल ले लेते हैं 2/3, 4/3, -8/9, ये क्या है हमारे पास सभी परिमेय संख्या। यहाँ आ जाता है 22/7, ये भी क्या है पूर्ण परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है। अब अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या क्या होती है? अपरिमेय संख्या ने thus number which expressed in decimal form are either terminating और नॉन रिपीटिंग डेसिमल, यानी हम ऐसी संख्या जिन्हें हम डेसिमल वाली जो भी संख्या रहते हैं उन्हें लिख सकते हैं। जैसे ये √2 हो गया, ये 1.2323 हो गया और पाई हो गया। ये इस प्रकार की संख्याओं को हम अपरिमेय संख्या कहते हैं, इरेशनल नंबर कहते हैं। तो ये कुछ संख्याएं थी हमारे पास जिनका यूज़ हमने पिछली कक्षाओं में किया था और बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा था, आप सभी ने पढ़ा होगा। तो यही संख्याएं थी, इन्हें हमें बहुत अच्छे से याद रखना होगा क्योंकि अब जो 10th class के सारे चैप्टर है इन्हीं संख्याओं के बेस पे है, तो <clears throat> इन संख्याओं का हम यूज़ कर।